Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए आज हम बात करेंगे आपका जो ntpc है, इसमें जो आपका देखिए एक भोपाल जोन और इसके बाद देखिए गुवाहाटी जोन। तो इसमें देखिए हम जो आपके लेवल 5 है, इसमें आपके नॉन टॉपिंग की जो पोस्ट है वो आपकी रैंक IQ data के बाद आपका जो फाइनल जो कट ऑफ है वो कितना जा सकता है। क्योंकि देखिए लगभग आपके ज़्यादातर जितने भी जोन है उसमें आपका जो रिजल्ट है लेवल 5 का वो आ गया है, लेकिन उसके बाद देखिए जो आपका भोपाल जोन हुआ, गुवाहाटी हुआ और ये ऐसे देखिए जोन है जिसमें आपका अभी तक टाइपिंग का जो रिजल्ट है वो भी यहाँ पर नहीं आया। तो इसके बहुत ही अभी ये चांस कम बन रहे हैं कि आपका जो इसका लेवल 5 का रिजल्ट है वो कब तक आने के इसमें चांस है। तो देखिए लगभग अभी तो आपका पहले इसमें देखिए जो आपका टाइपिंग पोस्ट का रिजल्ट है वो आएगा, उसके बाद जो आपका फाइनली रिजल्ट है वो आएगा। तो लगभग इसमें आपका अभी भी टाइम है रिजल्ट आने के लिए, क्योंकि जो और भी अदर जोन है उसमें देखिए टाइपिंग का आपका रिजल्ट आ गया है, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पे जो फाइनली आपका लेवल 5 का रिजल्ट है वो नहीं आया। तो इसमें लगभग आपका जो अभी टाइपिंग पोस्ट के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, फिर इसके बाद जो आपका फाइनली लेवल 5 का आपका रिजल्ट आएगा टाइपिंग और नॉन टाइपिंग पोस्ट, तो इसके लिए भी आपको और भी वेट करना पड़ेगा। तो देखिए आज हम बात करते हैं आपके भोपाल जोन की। तो भोपाल जोन में देखें तो आपका देखिए गुड्स गार्ड में जो आपकी WCR की वैकेंसी है जनरल में वो है देखिए 13, और उसके बाद SC vacancy है 13, और उसके बाद देखिए ST vacancy है 8, और OBC में आपकी 20 वैकेंसी है, EWS में आपकी 8 वैकेंसी है, उसके बाद देखिए टोटल आपकी 79 वैकेंसी है। तो लगभग देखिए आपकी जो जनरल में आपकी 30 वैकेंसी है, तो लगभग सबसे ज़्यादा आपकी जनरल में ही है, और टोटल देखिए आपकी 79 है। फिर उसके बाद देखिए WR आता है, तो इसी में देखिए WR में जनरल में आपकी वैकेंसी है 8 और SC में आपकी वैकेंसी है 7, ST में देखिए तो आपकी 3 वैकेंसी है, OBC में 13 वैकेंसी है और EWS में आपकी 4, और देखिए टोटल आपकी 35 वैकेंसी है। फिर देखिए इसी में आपका आता है senior commissioner cum ticket clerk, तो ये भी देखिए आपके लेवल 5 की है, नॉन टाइपिंग की है। तो WCR में देखिए तो आपकी 69 है जनरल में, SC में 27 वैकेंसी, ST में 14 है और OBC में 48 है, EWS में आपकी 20, टोटल देखिए तो लगभग आपकी 178 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। तो ये देखिए आपकी यहाँ पर नॉन टाइपिंग की जो वैकेंसी है वो हो गई। और इसके बाद अगर हम देखिए आपकी टाइपिंग देखें तो WCR में आपका junior account assistant cum typist में देखिए जनरल में आपकी 55 है, SC में आपकी 20 है और ST में आपकी 11 वैकेंसी है, OBC में देखिए आपकी 37 वैकेंसी, EWS में आपकी 14 है और टोटल देखिए तो लगभग आपकी 137 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। फिर उसके बाद देखिए अगर सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की बात करें तो WCR में आपकी जनरल की वैकेंसी है 46 और देखिए SC में आपकी वैकेंसी 14 और ST में 8 वैकेंसी है, OBC में 27 है और EWS में आपकी 10 वैकेंसी है और उसके बाद देखिए टोटल आपकी 105 यहाँ पर टोटल है। फिर देखिए WR में आपकी जनरल में वैकेंसी है 20 और SC में आपकी वैकेंसी 6, उसके बाद ST में 4, OBC में 11 और EWS में आपकी 4 है। टोटल देखिए तो आपकी 45 यहाँ पर टोटल वैकेंसी। तो लगभग ये आपकी हो गई टाइपिंग की पोस्ट। फिर उसके बाद देखिए अगर हम यहाँ पे देखिए जनरल में आपका देखिए तो जनरल में आपकी टोटल वैकेंसी हो गई 107, OBC में 81 है, EWS में आपकी टोटल है 34 और SC देखें तो आपकी 47, ST देखें तो आपकी 25। अगर हम टोटल देखें तो नॉन टाइपिंग की जो आपकी टोटल पोस्ट है वो है आपकी 292। तो ये लगभग आपकी यहाँ पर टोटल वैकेंसी हो गई। फिर देखिए अगर हम रैंक IQ data की बात करें तो आपका देखिए रैंक IQ data यहाँ पे हमने लेवल 6 है उसको देखिए यहाँ से हमने एलिमिनेट किया हुआ है। उसके बाद देखिए क्योंकि जो आपके कैंडिडेट है ज़्यादातर जिनका अच्छा स्कोर बनना था वो देखिए आपके लेवल 6 में यहाँ पर उनका सिलेक्शन हो गया। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे इसीलिए हमने लेवल 6 को एलिमिनेट किया है। इसके बाद देखिए आपका जो लेवल 5 आता है तो रैंक IQ data में अगर हम देखें तो देखिए आपके जो 96 यहाँ पर आपके कैंडिडेट है, लगभग आपके 96 कैंडिडेट है, उनका जो स्कोर बनना है वो देखिए रैंक IQ data में आपका बनना है 91.4। तो इसमें देखिए अगर आपकी वैकेंसी है जनरल की तो देखिए 107 वैकेंसी है। तो लगभग आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो 96 जितनी कैंडिडेट 96 रैंक वाले हैं उनकी देखिए आपका जो स्कोर बनना है जो इसके ऊपर वाले हैं वो देखिए 91.1 आपका 0.4 यहाँ पर आपका जो कट ऑफ है वो स्कोर ये आपका फाइनली बनना है। तो लगभग आप समझ रहे होंगे कि कितने कैंडिडेट के यहाँ पे जो आपका भोपाल जोन है उसमें कितना अच्छा स्कोर बनना है। क्योंकि देखिए अगर हम बात करें इसके कैटेगरी की तो देखिए आपका ये जो आता है ये आपका आता है हाई जोन में। और देखिए आपका जो पटना का रिजल्ट आया उसमें देखा कि आपने लगभग 9 जो आपका नॉन टाइपिंग का था उसमें देखिए आपका जनरल में गया था 92 और उसके बाद OBC देखिए आपका लगभग गया था 90 प्लस। तो इतना देखिए हाई जोन का था यहाँ, लेकिन आपकी वैकेंसी भी वहाँ ज़्यादा नहीं थी, वैकेंसी वहाँ पर आपकी कम थी। फिर देखिए अजमेर की बात करें तो अजमेर में भी आपका काफ़ी ज़्यादा कट ऑफ गया था। उसके बाद देखिए और भी ज़्यादा आपके जोन है तो लगभग ज़्यादातर वहाँ पर देखिए जो कट ऑफ है आपके ज़्यादा ही जा रहा है, लेकिन उसके बाद वैकेंसी का थोड़ा प्लस या माइनस है क्योंकि आपका वहाँ किसी जोन में आपकी ज़्यादा वैकेंसी किसी में कम है। तो लगभग भोपाल जोन भी आपका ऐसा ही है। देखिए वहाँ पे वैकेंसी भी आपकी लगभग 292 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। तो इसमें जो आपका कट ऑफ है और उसके बाद देखिए जो आपके रैंक IQ data के बाद जो नया आपका आया तो उसमें जो आपका देखिए स्कोर बनना है काफ़ी अच्छा बनना है। फिर इसमें देखिए अगर हम OBC देखें तो आपका OBC के लगभग आपके 42 कैंडिडेट ऐसे हैं जो आपके OBC category में पास कर रहे हैं। और फिर देखिए आपका EWS की बात करें तो EWS में देखिए आपके 5 कैंडिडेट ऐसे हैं जो आपके जनरल कैटेगरी में EWS वाले जो कैंडिडेट है वो यहाँ से पास कर रहे हैं। फिर उसके बाद देखिए SC वाले तो लगभग 3 SC ऐसे कैंडिडेट है SC category के जो जनरल कैटेगरी में आपके क्वालिफाई कर रहे हैं, और ST के आपके देखिए 4 कैंडिडेट ऐसे हैं जो आपके जनरल कैटेगरी में यहाँ पे पास कर रहे हैं। क्योंकि देखिए जो आपकी जनरल कैटेगरी है उसमें ऐसा है कि आपने अगर ज़्यादा स्कोर लाया या आपका जितनी भी आपकी स्कोर है, यानी कि आपका जो जितने भी आपके देखिए यहाँ पर नंबर बन रहे हैं, अगर आपका जो फाइनली कट ऑफ आता है, अगर आप उसमें जनरल में फाइट कर रहे हैं तो आपको जनरल की सीट दे दी जाएगी। क्योंकि देखिए जो आपकी जनरल की वैकेंसी होती है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होती है, उसके बाद OBC होती है, फिर देखिए SC है, फिर उसके बाद EWS, फिर आपका ST category आता है। तो लगभग इस हिसाब से जो आपकी वैकेंसी होती है वो यहाँ पर ज़्यादा से फिर नीचे आपका कम होता जाता है। तो लगभग अगर आपके ज़्यादा अच्छे नंबर आते हैं, आपका जनरल में जितनी आपकी मेरिट गई है वहाँ से अगर आपको इतने नंबर आ रहे हैं तो अब बिल्कुल आपको जनरल की जो कह सकते हैं आपको वहाँ पे सीट दी जाती है। फिर देखिए अगर हम बात करें आपकी अदर कैटेगरी की, तो OBC category की बात करें तो यहाँ पे देखिए 81 आपकी लगभग टोटल पोस्ट है। और उसके बाद देखिए जो यहाँ पर आपका रैंक IQ data पे 123 आपका बनना है, तो यहाँ पर आप देखिए OBC category में सेफ हैं। फिर EWS देखिए तो आपका EWS में 32 वैकेंसी है और आपका रैंक IQ data पे जो रैंक बननी है अगर 37 तक आपकी बन रही है तो यहाँ पर आप बिल्कुल सेफ है। फिर SC देखिए तो SC में जो आपकी टोटल वैकेंसी वो है 47 और इसके हिसाब से देखिए तो आपका जो रैंक IQ data पे SC category में आपका 50 बनना है तो आप SC category में सेफ हैं। और ST देखिए तो अब ST में आपका जो रैंक IQ data पे बनना है 26, तो यहाँ पर वैकेंसी आपकी 25 है, तो इतना आपका बनना है तो बिल्कुल आप यहाँ पर सेफ होने वाले हैं। फिर देखिए अगर हम बात करें इसमें फाइनली जो आपका कट ऑफ है वो कितना जा सकता है, तो देखिए अगर हम बात करें आपके जनरल की तो देखिए आपका 92 प्लस यहाँ पर जाने के पूरे चांसेस हैं। और उसके बाद रैंक IQ में भी हमने देखा कि 91.4 यहाँ पर लगभग आपका 96 जो कैंडिडेट है वो उनका यहाँ पर रैंक IQ data पे बनना है। और देखिए 12 कैंडिडेट इसलिए माइनस हुए क्योंकि देखिए जो यहाँ पर ज़्यादातर जो कैंडिडेट होते हैं, एक तो आपका PWD आ जाता है, उसके बाद और ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं जो यहाँ पर अपना रैंक IQ का जो डाटा वो शेयर नहीं करते, तो इसलिए हमने लगभग आपका 96 ही कैंडिडेट को यहाँ पे लिया। तो इस हिसाब से भी अगर हम देखें तो आपका 92 प्लस बनना है तो आप जनरल कैटेगरी में सेफ हैं। फिर उसके बाद देखिए OBC की बात करें तो OBC में आपका देखिए 87 प्लस बनना है तो आप OBC category में सेफ हैं। और EWS देखिए तो EWS में आपका बनना है 84 प्लस, तो आप EWS category में सेफ हैं। फिर देखिए SC की बात करें तो लगभग आपका 77 प्लस बनना है तो आप SC में सेफ हो। और ST देखिए तो आपका 72 प्लस बनना है तो आप ST category में सेफ है। देखिए इतना जो आपका कट ऑफ है ये जाने के पूरे चांसेस हैं।
और इसमें देखिए आपका बिल्कुल मैक्सिमम ही ले लिया है क्योंकि इससे ज़्यादा जाने के चांसेस नहीं है। आपका बढ़ेगा भी तो +1 बढ़ सकता है, नहीं तो यहाँ पर आपका माइनस हो सकता है, प्लस होने के चांसेस नहीं है। तो बिल्कुल आपका जो भोपाल जोन है इतना आपका जो कट ऑफ है वो जाने के पूरे चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं। फिर देखिए आता है आपका गुवाहाटी जोन। और गुवाहाटी जोन की बात करें तो देखिए आपका एक तो एग्ज़ाम जो है इसका आपका सबसे लास्ट में हुआ था, उसके बाद जो आपका CBT 2 का कट ऑफ आया था ये भी आपका लगभग बहुत ही ज़्यादा कम आया था। तो इसमें पहले अगर हम वैकेंसी देखें तो देखिए आपकी NFR में आपकी जनरल में वैकेंसी है 16 और SC में आपकी 6 वैकेंसी, ST में 3 है और OBC में 9 वैकेंसी है, EWS में 4 है और टोटल देखें तो लगभग आपकी 38 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। फिर देखिए अगर हम बात करें आपकी senior commercial cum ticket clerk तो देखिए NFR में आपके जनरल में है 63 और उसके बाद देखिए SC में है 21, ST की बात करें तो 11 वैकेंसी है, OBC में 39 है और EWS में 15 है। टोटल देखें तो टोटल आपकी है 149 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। फिर देखिए अगर हम बात करें इसमें आपकी टोटल की तो टोटल नॉन टाइपिंग की जो आपकी पोस्ट हो गई देखिए आपकी जनरल में हो गई 79, OBC में हो गई 48, EWS में देखें तो 19 है और SC में देखें तो आपकी 27 है, ST में आपकी 14 यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। देखिए अगर हम इसमें आपके CBT 2 की बात करें तो आपका देखिए गुवाहाटी जोन है। फिर देखिए अगर जनरल की बात करें तो आपका CBT 2 गया था देखिए 63.33 और उसके बाद देखिए OBC में जो आपका कट ऑफ गया था वो गया था आपका 55.66। फिर उसके बाद देखिए EWS की बात करें तो आपका कट ऑफ गया था 49.66 और उसके बाद देखिए SC में आपका कट ऑफ गया था 51 और ST में आपका गया था 47। तो लगभग देखिए आपका जो CBT 2 cut off है वो भी देखिए यहाँ पर आपका लगभग जितने आपके जोन है उसमें सबसे कम आपका जो कट ऑफ है वो आपका गुवाहाटी जोन में ही गया था। फिर देखिए उसके बाद आपकी रैंक आपके डाटा पे देखिए तो लगभग जो आपका 67 देखिए यहाँ पर जो आपकी 67 देखिए यहाँ पर जो आपका रैंक IQ data पे स्कोर बनना है लगभग 67 ऐसे कैंडिडेट है जिनका यहाँ पर देखिए आपका 77 यहाँ पर जो कट ऑफ बनना है। फिर उसके बाद आपका स्कोर बनना है। फिर अगर हम वैकेंसी देखें तो आपकी देखिए जनरल में जो वैकेंसी है वो आपकी है देखिए 79। तो यहाँ पर देखिए आपकी जो वैकेंसी है वो भी आपकी यहाँ पर ज़्यादा नहीं है और उसके बाद जो आपका कट ऑफ है वो भी यहाँ पर देखिए कम जाने वाला है, क्योंकि आपका रैंक IQ data में भी आप देख रहे हैं कि जो आपका 67 तक रैंक पे जो कैंडिडेट आ रहा है लगभग उनका जो स्कोर बनना है वो बनना है यहाँ पर 77। फिर उसके बाद देखिए जो अदर कैटेगरी वाले कैंडिडेट है वो यहाँ से जनरल में कितने फाइट कर रहा है, तो देखिए OBC के यहाँ 25 ऐसे कैंडिडेट हैं जो आपके जनरल में फाइट कर रहे हैं। फिर देखिए EWS के आपके 5 कैंडिडेट हैं, SC के 1 है और उसके बाद देखिए ST में भी आपके 1 कैंडिडेट है। तो लगभग इतने कैंडिडेट हैं जो आपके देखिए जनरल कैटेगरी से आपके अदर कैटेगरी वाले यहाँ पर फाइट कर रहे हैं।
फिर देखिए यहाँ पर भी आपका जो लेवल 6 है उसको देखिए यहाँ पर भी हमने एलिमिनेट किया हुआ है। तो इसके बाद जो आपकी नया रैंक IQ data है वो देखिए यहाँ पर आपका बढ़ना है। OBC देखें तो यहाँ पर आपकी जो देखिए वैकेंसी है OBC में वो देखिए आपकी 48 है और रैंक IQ के हिसाब से देखें तो लगभग आपका 73 यहाँ पर OBC category में अगर आपका आ रहा है, आपका 73 तक आपकी रैंक आ रही है तो बिल्कुल यहाँ पर आप सेफ है। फिर देखिए EWS की बात करें तो EWS में आपकी जो वैकेंसी वो है 19 और उसके बाद देखिए रैंक IQ data में देखें तो लगभग आपका बनना है 24। फिर SC देखें तो SC में आपकी जो वैकेंसी है वो आपकी देखिए है 27 और रैंक IQ data की बात करें तो लगभग आपका 28। फिर देखिए ST की बात करें तो ST में जो आपकी रैंक IQ data पे बनना है 15 और वैकेंसी आपकी है यहाँ पर 14। तो इतना देखिए रैंक IQ data पे बनना है। अदर जो आपकी चार और कैटेगरी है आपकी OBC, EWS, SC और ST, तो इतना आपका रैंक IQ data बनना है। तो बिल्कुल आप यहाँ पर एक पोस्ट आपको यहाँ पर लेवल 5 को जो गुवाहाटी जोन है यहाँ से बिल्कुल आपको मिल जाएगी। फिर देखिए अगर हम बात करें इसमें आपकी जो कट ऑफ है वो आपका यहाँ पर कितना जा सकता है, तो देखिए हम अगर बात करें जनरल कैटेगरी की तो आपका 77 प्लस और उसके बाद देखिए OBC की बात करें तो आपका जो OBC category है वो देखिए आपका 72 प्लस और EWS की बात करें तो EWS में आपका देखिए 71 प्लस और SC की बात करें तो 68 प्लस और ST में देखिए आपका 64 प्लस। तो इससे ज़्यादा जो आपका देखिए गुवाहाटी जोन है इसमें आपका जो कट ऑफ है नॉन टाइपिंग का ये आपका ज़्यादा जाने के बिल्कुल चांसेस नहीं है, इससे ज़्यादा आपका नहीं जाएगा। और अगर आपका जाएगा तो प्लस यहाँ पर 1 हो सकता है या +2 हो सकता है, लेकिन इतना भी आपका होने का चांसेस नहीं है। इतना ही जो आपका कट ऑफ है इसमें ही आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो अगर आपका इतना कट ऑफ बनना आपका गुवाहाटी जोन है तो आपका लेवल 5 है, नॉन टाइपिंग पोस्ट है, तो बिल्कुल यहाँ पर आपको एक सीट बिल्कुल यहाँ से मिल जानी है। और आपका सिलेक्शन जो लेवल 5 में है वो यहाँ पे गुवाहाटी जोन वाले जितने भी कैंडिडेट हो उनका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो आपको कैसा लगा है हमें कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करिएगा।